उत्तर प्रदेश में किन्नर कल्याण बोर्ड का गठन किया गया है और उसका उपाध्यक्ष बनाया गया है सोनम चिश्ती को, यानी सोनम किन्नर को, जो इस समय भाजपा कार्यालय में मौजूद है। सोनम जी, जिस तरह से इस नए बोर्ड का गठन और किन्नर समाज को आगे लाने की कोशिश, आपको पहला उपाध्यक्ष बनाया, क्या कहेंगे?
सर्वप्रथम मैं भारतीय जनता पार्टी श्री सुनील बंसल जी का आभार व्यक्त करती हूँ। उनका श्री सुनील बंसल जी बहुत मेहनत कर रहे हैं उत्तर प्रदेश राज्य में। एक एक लोगों को मोती की माला की तेरे पिरो के और भारतीय जनता पार्टी को मजबूती को ले जा रहे हैं। और सेकेंड में हमारे प्रदेश अध्यक्ष स्वतंत्र देव सिंह जी, हमारे उप मुख्यमंत्री केशव प्रसाद मौर्य जी और हमारे मुख्यमंत्री श्री योगी आदित्यनाथ जी, इन सब का मैं आभार व्यक्त करती हूँ। पाँच लाख ट्रांसजेंडर कम्युनिटी सभी सपोर्ट करेंगे। मैं चाहूँगी भारतीय जनता पार्टी के लिए हम लोग रथ यात्रा बनाएँगे, केसरिया चावल घर घर हम लोग बांटेंगे और 2022 में फिर से पूर्ण बहुमत आशीर्वाद भारतीय जनता पार्टी को दें।
ये जो पाँच लाख की संख्या है, ये उत्तर प्रदेश में पाँच लाख आबादी है किन्नर समाज।
जी, पूरे पाँच लाख की आबादी है। इतिहास में पूरे भारतवर्ष में पहली बार कोई ट्रांसजेंडर कम्युनिटी जो है उपाध्यक्ष राज्य मंत्री बनाए गए माननीय योगी जी ने पहली बार किसी किन्नर को इतने सम्मानजनक पद मिला है जो उत्तर प्रदेश सरकार ने दिया। सभी किन्नर, और अभी देखिए माननीय प्रधानमंत्री मोदी जी ने एक ट्रांसजेंडर को पद्मश्री दिलवाए हैं। तो मोदी जी तो हर जात हर धर्म, गरीब से गरीब, वंचित, दलित, एक गरीब, क्योंकि गरीब के घर से आए हैं, वो, वो
किन्नर समाज के लिए अब आप किस तरह से काम करेंगे?
जो भी मेरे संवैधानिक पीठ में, जो भी मेरे मंत्रालय के अंतर्गत जो भी आएगा, पूर्ण तरीके से मैं विकास करूंगी, लोगों की मदद करूंगी और मैं चाहूंगी जो अधिक से अधिक भारतीय जनता पार्टी का वोट ग्राफ बढ़े, लोग उस पर विश्वास और करें और भी विपक्षी धाराशाही पे जाए। और विपक्षी का बिल्कुल इस बार बाईस में पत्ता गोल है।
अच्छा, एक चीज़ बताइए, आपको बोर्ड में उपाध्यक्ष बना दिया गया, लेकिन क्या अब आने वाले चुनाव में क्या किन्नर समाज की ऐसी कोई मांग कि कहीं से वो उम्मीदवार भी बनना चाहे कि चुनाव लड़ें बाकायदा खुद, ऐसा कुछ?
बिल्कुल, माननीय प्रधानमंत्री जी राज्यसभा में बिल लाए हैं, दो परसेंट राज्यसभा में लोकसभा में ला रहे हैं किन्नरों के लिए, और 403 सीट है, पार्टी कहीं न कहीं एक दो किन्नर को तो देगी ही, क्योंकि बिल्कुल मौका मिलेगा।
उत्तर प्रदेश में मौका मिलेगा?
ये बीजेपी है, ये गरीब दलित किसान समाज से वंचित लोगों के, आज मैं यहाँ पे आज से 10 साल से जैसे मैंने और पार्टी में समय दी, यदि इतना तीन महीने में मुझे राज्य मंत्री का दर्जा मिल गया, यदि मैं यहाँ 10 साल काम की होती तो मैं आज कैबिनेट मंत्री उत्तर प्रदेश सरकार में होती। और भारतीय जनता पार्टी मुझे काम करने का मौका दिए हैं और मैं काम करूँगी। और भारतीय जनता पार्टी किसी दिग्गज के सामने मुझे मौका देगी तो मैं तैयार हूँ लड़ने के लिए विधानसभा।
तो यहाँ पर हमने सोनम चिश्ती को सुना, जिनका साफ कहना है कि उनको जो मौका दिया गया है तो अब वो पूरे किन्नर समाज को जोड़कर आगामी चुनाव में भाजपा के पक्ष में वोट डलवाने के लिए मेहनत करेंगी। कैमरा सहयोगी राजू के साथ शैलेश अरोरा, ABP Ganga, लखनऊ।
ABP Ganga, खबर आपकी, जुबान आपकी।